अयोध्या में रामलला की आज प्राण प्रतिष्ठा है। दूसरे तरफ हिंदुओं पर हमला किया जा रहा है, जैसे मुंबई जैसे।
देखिए, आज का दिन भारत के सनातनियों के लिए रामलला का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है। ये मैं शुरू से कह रहा हूं कि सनातन का पुनर्जागरण का समय है। 500 साल से हम अपने ही देश में आक्रांताओं के द्वारा किए गए अन्याय, मंदिरों को तोड़ना, लेकिन आज 500 साल के बाद ये पुनर्जागरण का समय है। देश के सारे सनातनी हिंदू, सारे देशवासी, मुसलमान भी, कुछ राष्ट्रभक्त मुसलमान हैं, वो भी आज साथ दे रहे हैं, लेकिन जो विघ्न डालने की कोशिश कर रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूं, अब भारत का सनातन जग चुका है, युवा जग चुका है, अब वो गलती मत करना जो 500 साल पहले किए थे।
विपक्ष के बड़े नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि एक आदमी भगवान पर कब्जा कर लिए हैं।
जिस जो भक्त होगा वही भगवान पे कब्जा करेगा, और जो रमखुदैया होगा खड़गे जी, वो जीवन भर रमखुदैया रह जाएगा। इसी रमखुदैया के कारण प्रभु श्री राम का मंदिर भी बाबर ने वहां मस्जिद बनाया था। ऐसे ही लोगों के कारण जिनकी आस्था रमखुदैया की तरह था, न इधर न उधर।
आज निकाले।
लालू जी जैसे लोग जो एक तरफ तो तेजस्वी जैसे लोग जो एक तरफ दोनों पिता पुत्र हिंदू धर्म का विरोध करते हैं, राम मंदिर का विरोध करते हैं, और दूसरे तरफ मुस्लिमों के धर्मों के साथ अपने को जोड़ते हैं, कभी माथे पर टोकरी उठाकर जाते हैं, ऐसे लोग ही हिंदू धर्म को बदनाम करने का काम किया है।
आज।
खुद कहा है, मैंने ट्वीट किया था कि आज प्रभु श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा है। प्राण प्रतिष्ठा तक वैसे तो मैं शाम को गंगा के किनारे दीपोत्सव के बाद ही उपवास को तोड़ूंगा। पूरे सनातनियों को कह रहा हूं, आज उपवास भी करें और संकल्प भी लें। इस संकल्प से फिर कोई बाबर, फिर कोई औरंगजेब हमारे मंदिरों के ऊपर हाँ न आंख दिखाए और न हाथ उठाए।